उज्जेन शहर में कोरोना कर्फ्यू लगा हुआ है। ऐसे में निराशित जरूरत मंदों के पास शहर के आम नागरीक भोजन बना कर सेकड़ों पेकेट पहुचा रहे हैं। ताकि गरीब और जरूरत मंद लोग भूके न रहे। कंप्लेट करके विद्रित कर रहे हैं। ताकि भोजन कर सके और भूक प्यास से बच सके। उज्जेन से विरेंदर शर्मा की रिपोर्ट। है उत्तुक बने हुए हैं और अपने घरों को जाने की कोसिस कर रहे हैं पर अगर बात करें शहर के जितने भी प्रमुक रोड हैं उन रोडों पर इस समय ना तो बस चल रही हैं और ना ही कोई सब्सक्राइब करते हैं और यहां पर कहा रहे रहते हैं अभी राइस्तान से रहे हैं अच्छा तो क्या बस बगरा कुछ मिलनी नहीं कि आपको जाने के लिए कि कपसे बैठे हुए आप लोग यहां पर आधा गंटा अच्छा अभी कोई साधा नहीं मिला सब्सक्राइब कर रहे हैं और इस बार भी सभी दोस्त लोगों ने मिलकर वापस दो जोगा हमको वोजन परशाधी वित्रण कर रहे हैं जरूरत मंद लोग हैं उनको यहां से भोजन वित्रण कर रहा है और अगर यहां नहीं आ रहा है कि अगर पास में कोई मुहले मिलर दम आ जाकर भी देरा पेकर हैं कि अगर बात करें हम इस समय जो है अंगपार्त मार्ग पर खड़े हुए और बड़ा ही प्राचिन जो है माता जी का मंदिर है सिटला माता मंदिर यहां पर अगर बात करें इस शेत्र के कई होनार यूबक और इस्थानी रहवासियों के द्वारा ऐसे जरूरत मंद लोग है जो भूके रहते हैं या उनको समय पर भोजन नहीं मिल पाता है तो उनके लिए भोजन की योस्ता यहां पर की जा रही है पिछले दो दिन से जो है निरंतर भोजन के पैकेट हैं पर कंप्लिट किया रहा है और ज़रूरत मंद लोगों को भोजन पहुशा है जा रहा है साथ कि अगर बात करें तो इम्मिनुटी बढ़ाने के लिए ताकि वह बीमार ना हो निरोग नहीं उसको लेकर काड़े का वित्रण भी हाँ पर किया रहा है किस प्रकार से यहां के जो इस्थानिये जो लोग है उनके मन में ख्याल आया कि लोगों भी मलत की जा है और किस प्रका अगर जिस प्रकार से अभी कोरोना वारस के जंते हैं अभी हमारे सहर उप्रिश्वान के लिए तो हमने हमने हमारे सभी सात्य गण में खायाल आया कि क्यों ना जरूरत मौन तो कम बोचन समगरी वित्रित करें उसी कड़ी में हमने इम्मिनुटी बढ़ाने के लिए आईश करते इवारोगी सेवा में और ढ़िए थो चाहर है आई बताया कि जो इस समय जो गंबिर महामारी को रहेश का दो चल्ता है है और उज्ञेंश शहर में जो गरीब लोग आए जो महत मग्जूरी करनी वाले लोग हैं वह भूके नहरा है उनके पास जो है भोजन की व्योस्त 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भुलें